पर्खन पर्खन के चुनाओ को लेकर गुरुवार को नामंकन की दूसरे दिन पर्खन मुख्याले पर पर्टियाशिय अफ समर्थकों की काफी भीर देखा गया समर्थकों की भीर ज्याद रहने से यादा याद मी प्रभावित हुई पर्खन विकास परधिकारी सा निर्वाजी परधिकारी अर्विन कुमार सिंग ने बदाया की नामंकन की दूसरे दिन करीब 412 अभिहार्टियों ने नामंकन पद्र दाखिल के जिसमें मुख्या के लिए हरलाखी पंचाय से जैनुल राइन, कवाहा से बरही पंचाय से नवल पंडित, कल्ना पंचाय से रागवेंद्र रमन, सिसोना पंचाय से यदू वीर साह, विशौल पंचाय से मोहनराम सहीद कुल 36 अभिहार्टियों ने नॉमिनेशन करवाया वई कछारी सर्पंच के लिए कवाहा बरही पंचाय से लाल मुहमत पमारी सहीद करीब 24 अभिहार्थियों ने नामंकन पत्र दाखिल किया वही पंचाय समीती सदस्य के हरलाखे पंचाय से कौशर खातुन पती सद्रियालग जिरकी पंचाय से राजेश कुमार पांडे उर्फ बाला सहित 37 अभ्यार्थियों ने नामंकन पत्र दाखिल किया वही वाट सदसे के लिए 228 तो कचारी पंच के 87 अभ्यार्थियों ने अपना नामंकन पत्र दाखिल किया परखन परिसर में घूम घूम कर विदी विवस्ता को सही तरीके से निर्वहन करवाने है तू हर्लाकी थाना जेक्ष प्रेमलाल पासवान एव खिरर थाना जेक्ष अंजेश कुमार अपने दलबल के साथ मौजूद थे इसने यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और दैने कौमी ताम जीम न्यूज पेपर दरभंगा